सृष्टि पूछ रही हैं, सर कभी कभी कुछ ऐसे इंसिडेंट होते हैं कि लगता है कि ये सब पहले भी हो चुका है और फिर सडन लगता है कि नहीं, मे बी ऐसा मेरा इमेजिनेशन होगा। बिल्कुल, आ, मैं अपना आपको बताता हूँ मेरे साथ में क्या होता है कि जैसे मैं अभी आपके साथ में बैठा हूँ या अभी मैं अपने सोफे पे बैठा हूँ, तो मैं ये सारी चीजें अपने साथ में डिस्कस पहले कर चुका हूँ फैमिली मेंबर के साथ में या जो मेरे अभी करंट रिलेटिव्स हैं उनके साथ में भी, कि वो आगे क्या बोलने वाले हैं, मैं उनको वो भी बोल देता हूँ कि देखो अभी आपने ये बताया लेकिन अभी आगे आप ये बताने वाले हो, ये बोलने वाले हो। तो मेरे साथ तो ये अक्सर होता रहता है। देखिए ये रहता है, इन शॉर्ट मैं बताना चाहता हूँ सृष्टि आपको कि आपकी जो ये जर्नी चल रही है, जिसे आप सब कुछ समझ के बैठे हो, ये जीवन को हकीकत समझ के बैठे हो, ये हकीकत नहीं है, ये एक फेक है, एक झूठ है, फरेब है। ये सारी चीजें पहले से एक स्क्रिप्टेड है, सब लिखी हुई है। इस चीज को ध्यान मान लीजिए, इसको इतना सीरियस लेके मत चलिए। मैंने पहले भी आपको बताया था, इसको बस इतना समझिए जैसे एक पबजी गेम होता है, उसमें हम एक अवतार बनाते हैं, अवतार बनाने के बाद फील्ड में जाते हैं, कोई हमें मार देता है या गेम खत्म होता है तो हम वापस आ जाते हैं, फिर उस अवतार का पता ही नहीं है, फिर वो दूसरे तरह का अवतार बनता है, फिर इसी हिसाब से सिलसिला चलता रहता है। अब रही बात उन सपनों की, वो थ्योरेटिकल आप जो वहां पे लिख के आए हो, पूरी लाइफ संरचना जो लिख के आए हो वो आपके सामने आती है कि देखो अभी ऐसा होने वाला, अभी ऐसा होने वाला। अब वो होता क्यों है ये मैटर करता है। कई बार कुछ इंसिडेंट को हम अपने ब्रीथ की वजह से, सांसों की वजह से थोड़ा ऊपर नीचे कर लेते हैं। वो एक डीप एनालिसिस है, तो उसको समझने के लिए एक अलग से टाइम चाहिए तो आप समझ में आएगा, लेकिन एक छोटा सा क्लू मैं दे देता हूँ। देखिए हमारी काउंटेड सांसें रहती हैं, लेकिन कभी हम कृत्रिम सांसें ले लेते हैं जो बनी बनाई होती हैं हॉस्पिटल के माध्यम से। जैसे एक साइंस के हिसाब से कुछ सांसें हम एक मिनट में लेते हैं, तो कई बार ज्यादा लेते हैं, कई बार कम लेते हैं। उसके हिसाब से वो सारी जो चीजें सेट हैं, अब उस स्पिरिचुअल वर्ल्ड से जो सारी चीजें सेट हैं उनके हिसाब से हम ऊपर नीचे करते हैं, तो चीजें हमें दिखने लगती हैं। अगर हम ज्यादा करेंगे या मेडिटेशन के माध्यम से उसमें पूरे निपुण हो जाएंगे तो हमें दिखने भी लगेगा कि अगले आगे क्या होने वाला है, बस डिकोड करना आना चाहिए। तो यस, ये होता है, ये फैक्ट है। सो सृष्टि, I hope कि आपको आंसर मिल गया होगा।